नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका let's crack it with Abhishek Gupta के यूट्यूब चैनल पर। और ये वीडियोस होने वाली हैं ज्योग्राफी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल हैं ज्योग्राफी के, जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं UPSC में जो पूछे गए हैं उनको करने जा रहे हैं। लगातार देखते रहिए, सारी वीडियोस को जरूर देखिए। UPSC की जितनी भी वीडियोस आ रही हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है ये आपको आगामी जितनी परीक्षाएं हैं, देखिए UPSC इनको पूछ चुका है। अगर UPSC इनको पूछ चुका है तो अब जो राज्यों के एग्जाम होते हैं, जैसे कि पीसीएस का एग्जाम होता है या कोई ट्रिपल एससी एग्जाम ले रहा है, Uttarakhand पीसीएस एग्जाम ले रहा है, UPPSC एग्जाम ले रहा है, उन सवालों में, उन एग्जामों में ये सवाल डायरेक्ट लिए जा सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, तो इनको जरूर से जरूर कवर कीजिए। कोई भी आपका डाउट आता है, कोई भी आपका फीडबैक सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, इन सवालों को जरूर करिए। पॉलिटी की सीरीज भी चलाई गई है तो पॉलिटी की सीरीज देख लीजिए अगर आपने पॉलिटी नहीं देखी। ये ज्योग्राफी की सीरीज है, इसमें ज्योग्राफी के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं सब आएंगे, एक एक साल करके आते रहेंगे, लगातार सबको देखते चलिएगा। कोई भी आपका फीडबैक है, सेशन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। free telegram channel जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। free telegram channel का लिंक जो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए बाकी वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो देखते हैं और उसमें देखते हैं कि कैसे कैसे सवाल आए हैं। सभी लोग एक काम जरूर करेंगे, उन सवालों को करने के लिए साथ में एक पेन और पेपर जरूर लेके रखिएगा, अपने आंसर लगाते चलिएगा कि आपके हिसाब से क्या आंसर है। उसके बाद देखिएगा कि आपके कितने मार्क्स आए हैं। आपके मार्क्स आना एक कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ज़रूर देखिए कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं, कितने सवाल आपसे सही हुए, कितने गलत हुए, जो गलत हुए वो क्यों गलत हुए, कहाँ पे उसकी आप उसको देख सकते हैं, कहाँ से वो क्वेश्चन सही हो सकता था। तो इन चीज़ों को जरूर देखते चलिए, आपका बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और आगामी जितनी परीक्षाएँ हैं उसमें सबका मैं उम्मीद करता हूँ कि सबका बहुत अच्छा सिलेक्शन होगा। चलिए बाकी वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो गाइस ये सवाल देख लेते हैं। सबसे पहले ज्योग्राफी के सवाल हम ले रहे हैं 2022 के। तो 2022 के जो इसी साल UPSC ने Prelims लिया था उसके सवाल देखते हैं, फिर 2021 के देखेंगे, फिर 2020 के देखेंगे। ये 2022 के सवाल हैं, देखते हैं। सबसे पहले सवाल से स्टार्ट करते हैं। English हिंदी दोनों में लिखा गया है, लास्ट में आंसर भी दिए गए हैं सबके। ये पीडीएफ जिनको मिल रही हैं सभी आंसर्स भी इसमें मिल जाएंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज चल रही है, इसको जरूर से जरूर देखिए। कोई भी आपका डाउट आएगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, पेन पेपर जरूर लेके बैठिएगा और देखते रहिएगा कि आपने आंसर भी साथ साथ लगाते रहिए और देखते रहिए कि आपके कौन कौन से आंसर सही हैं, कौन कौन से आंसर गलत हैं। ये ज़रूर से ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा। चलिए तो पहला सवाल देखते हैं। पहला सवाल कह रहा है कि अगर एक मेजर सोलर स्टॉर्म आता है, सोलर फ्लेयर आती है और वो धरती पे पहुंचती है, तो उसके वजह से धरती पे क्या-क्या उसके प्रभाव पड़ सकते हैं, उसके दुष्प्रभाव कह दें या उसके क्या-क्या संभावित प्रभाव धरती पर होंगे। ये अभी चैप्टर, ये पूरा जो टॉपिक है सोलर फ्लेयर का, सोलर सिस्टम का, कवर किया जा चुका है चैनल पे। साइंस में, साइंस एंड टेक के अंदर इसको पूरा कवर किया जा चुका है सोलर सिस्टम को। अगर आपने नहीं देखी है वो वीडियोस तो वो देख लीजिए। अगर आप लोगों ने वो वीडियोस देख ली हैं तो ये सवाल जरूर से जरूर कर लेंगे। तो देखिए पहला ऑप्शन, पहला पॉइंट कह रहा है कि जीपीएस और जो नेविगेशन सिस्टम है वो फेल हो सकता है। बिल्कुल फेल हो सकता है, क्योंकि सोलर स्टॉर्म्स जीपीएस की जो सैटेलाइट्स हैं उनको डिस्टर्ब कर सकती हैं। तो पहला पॉइंट बिल्कुल सही है। पूछा गया कि करेक्ट आंसर क्या है इन पॉइंट्स में से, यानी कि इन सातों चीज़ों में से क्या क्या चीज़ हो सकती है। तो भाई पहली तो हो सकती है, यानी अगर पहली हो सकती है तो बी ऑप्शन तो ऑटोमेटिकली गलत हो गया। अगर बी गलत हो गया तो हमारे पास ए बचा, सी बचा और डी बचा।
सेकंड आ रहा है कि सुनामी आ सकती है। सुनामी क्यों आएंगी? सुनामी नहीं आएंगी क्योंकि सुनामी तो धरती के इफेक्ट की वजह से है। सोलर फ्लेयर तो सूरज की बहुत तेज़ स्पीड से चलने वाली विंड्स हैं, उसके हिसाब से सुनामी तो नहीं आनी चाहिए। देखिए सेकंड ऑप्शन हो सकता है सही हो, लेकिन अभी मैं डेफिनेटली नहीं कहूँगा। सेकंड पॉइंट जो है वैसे सही नहीं है। अगर सेकंड सही नहीं है तो ए भी गलत हो गया, बी भी गलत, बी तो पहले ही गलत हो गया और डी भी गलत हो गया, तो आंसर ऑटोमेटिकली सी आ गया, one three four six and seven. तीसरा देख लेते हैं पावर ग्रिड डैमेज, बिल्कुल पावर ग्रिड डैमेज हो जाएगा, सही बात है, ऐसा पहले भी हो रखा है एक बार। इंटेंस ओरोराज, अब देखिए ओरोराज होते हैं या तो उत्तरी ध्रुव पे या दक्षिणी ध्रुव पे। उत्तरी ध्रुव पे जब होते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, ओरोरा बोरियालिस कहते हैं, और नीचे हम उसको ओरोराज ऑस्ट्रियालिस कहते हैं। तो नीचे साउथ में होते हैं और ऊपर नॉर्थ में होते हैं, और बोरियालिस नॉर्वे में, स्वीडन में, फिनलैंड में, रशिया के कुछ हिस्सों से वो दिखते भी हैं। तो इंटेंस ओरोराज होंगे, बिल्कुल होंगे, यानी कि वन भी होगा। पावर ग्रिड्स डैमेज हो सकते हैं, वन थ्री फोर ये तीनों होंगे। फॉरेस्ट फायर नहीं लगेगी, फॉरेस्ट फायर क्योंकि जंगलों में आग लगना, सोलर फ्लेयर की वजह से जंगलों में आग नहीं लगेगी। उसके बाद फिर ऑर्बिट्स जो है सैटेलाइट की वो डिस्टर्ब हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। और शॉर्ट वेव रेडियो कम्युनिकेशन, यानी कि जो भी चीज़ें अंतरिक्ष में हैं, धरती के भी जो आस, आकाश में ऊपर चीज़ें हैं वहाँ पे तो कुछ हरकतें हो सकती हैं, धरती पे इसकी कोई भी असर, कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो वन थ्री फोर सिक्स और सेवन सी ऑप्शन जो है वो इसका बिल्कुल सही जवाब है। बहुत ही अच्छा सवाल पूछा गया। अगला सवाल देखते हैं, पश्चिमी अफ्रीका का ऐसा कौन सा लेक है जो सूख चुका है और वो अब रेगिस्तान में कन्वर्ट हो चुका है? यानी कि इनमें से कौन सी झील ऐसी थी जो सूख कर मरुस्थल में बदल गई है? इसको बचाने की प्रयास भी किए गए, बाद में बारिशें भी हुई वहाँ पे, लेकिन एक बार अगर ये सूख गई है तो वहाँ पे वो लगातार सूखी ही है, वहाँ पे बारिश होने के बावजूद पानी नहीं आया है। तो ये है लेक फैगवीबीन, ये माली में पड़ती है जो सहारा डेजर्ट का एरिया है। फिर नेक्स्ट सवाल आता है लेवांत रीजन के ऊपर। देखिए हम कई बार पढ़ते हैं I S ISIS के बारे में पढ़ते हैं, जो इस्लामिक स्टेट टेररिस्ट ग्रुप है। उसके बाद हम लेवांत के बारे में पढ़ते हैं कि I S M L के बारे में पढ़ते हैं कि जो इस्लामिक स्टेट है जो लेवांत रीजन में है। तो अब वहीं से सवाल पूछा गया है, ये पढ़ा बहुत है, सुना बहुत है स्टूडेंट्स ने भी कि लेवांत रीजन, लेकिन ये लेवांत है क्या? तो वही ये पूछना चाह रहे हैं क्वेश्चन में कि जो टर्म लेवांत है ये न्यूज़ में बहुत ज़्यादा रहता है, ये कौन सा क्षेत्र है? तो क्या ये पूर्वी जो भूमध्य सागर है उसके आसपास का क्षेत्र है, यानी कि ईस्टर्न मेडिटेरेनियन शोर्स का, या फिर नॉर्थ अफ्रीका का शोर है यानी कि इजिप्ट से मोरक्को तक का, या फिर पर्शियन गल्फ या हॉर्न ऑफ अफ्रीका का एरिया है, या मेडिटेरेनियन सी का एंटायर कोस्टल एरिया, यानी जितने भी देश मेडिटेरेनियन सी से लगते हैं, चाहे वो ऊपर यूरोप के कंट्रीज़ हों, नीचे अफ्रीका की कंट्रीज़ हों और ईस्ट में एशिया की कंट्रीज़ हों, क्या सभी जो कंट्रीज़ हैं वो सभी लेवांत रीजन बनाएंगे क्या? जी ऐसा नहीं है। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही जवाब होगा कि जो पूर्वी मेडिटेरेनियन है, यानी कि जैसे कि सीरिया है ना, सीरिया के जो कंट्री है, लेबनान है, नीचे इसराइल है, ये जो एरियाज़ है, ये वाला जो एरिया है ये मेडिटेरेनियन शोर का, ईस्टर्न मेडिटेरेनियन शोर्स है और इसी को हम लेवांत रीजन कहते हैं।
नेक्स्ट चौथा सवाल पूछा जा रहा है कि उत्तरी हेमिस्फेयर में, उत्तरी गोलार्ध में धरती पे सबसे लंबा दिन कब होता है? देखिए धरती पे सबसे लंबा दिन होगा जब सूरज नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे होगा, कर्क रेखा में होगा। तो जब जिस दिन सूरज कर्क रेखा पे रहता है उसी दिन सबसे लंबा दिन होता है। और वो हम सिक्स सेवन्थ एट्थ क्लास की एन सी आर टीज़ अगर हम पढ़ें उसी में पढ़ लेते हैं कि वो 21 जून को होता है। लेकिन डायरेक्टली डेट ना देखिए इन्होंने किस तरह से पूछ लिया, इन्होंने कह दिया कि भाई जून के महीने का पहला हाफ यानी 1 से लेकर 15 तारीख तक, फिर दूसरे, दूसरा हाफ यानी कि, अ, 16 तारीख से लेकर 30 तारीख तक जून में, इस प्रकार से जुलाई में, इस प्रकार से सेकेंड हाफ फिर जुलाई का। तब क्या है, हम 21 जून की बात करें तो 21 जून किसमें आएगा, सेकेंड हाफ में आएगा। तो बी ऑप्शन इसका सही जवाब हो गया कि जून के महीने की दूसरी छमाही जो है उसी के अंदर, दूसरी छमाही कह दो या सेकेंड हाफ कह दो, यानी first half second half. Next देखते हैं, पांचवा सवाल देखते हैं कि अब इसमें क्लाउड्स के ऊपर सवाल पूछा जा रहा है कि जो हाई क्लाउड्स हैं वो रिफ्लेक्ट करते हैं सोलर रेडिएशन को, यानी कि सूरज से आने वाली जो, अ, जो किरणें होती हैं उनको रिफ्लेक्ट कर देते हैं और धरती को ठंडा करते हैं। नहीं, ऐसा नहीं करते, ये लोअर क्लाउड्स करते हैं, क्योंकि हाई क्लाउड जो हैं, जो ऊँचे बादल होते हैं वो बहुत पतले होते हैं, यानी कि उतने घने नहीं होते। जब वो इतने थिन होते हैं तो थिन होने के बाद वो सूरज की रोशनी को ज़्यादा रिफ्लेक्ट नहीं कर पाते और वो नीचे के जो क्लाउड्स होते हैं, लोअर जो क्लाउड्स होते हैं, वही कर पाते हैं। लो क्लाउड्स का एब्जॉर्प्शन जो है इंफ्रारेड रेडिएशन का वो ज़्यादा होता है from the earth surface and thus causing warming effect. नहीं, ऐसा नहीं है। लो क्लाउड्स तो बादलों को रिफ्लेक्ट कर देते हैं जिससे कि वहाँ पर ज़्यादा गर्मी ना हो, धरती पे ज़्यादा गर्मी ना हो। तो यानी कि दोनों स्टेटमेंट गलत हैं, नाइदर वन नो टू, दोनों स्टेटमेंट गलत हैं। तो पूछा गया था कि कौन से सही है, कोई से भी सही नहीं है, दोनों ही दोनों गलत हैं। नेक्स्ट देखिए, बहुत ही अच्छा सवाल पूछा गया, इसको देखते हैं कि बीदी बीदी एक लार्ज रेफ्यूजी सेटलमेंट रहा नॉर्थ वेस्टर्न केनिया में। देखिए ये सेटलमेंट तो रहा लेकिन ये केनिया में ना होके युगांडा में था, तो ये इस तरह से पहला स्टेटमेंट गलत हो जाता है। अगर पहला गलत हो गया तो ए ऑप्शन गलत हो जाएगा कि जो बीदी बीदी है वो सब वो कहाँ था, वो युगांडा में था। फिर आता है कुछ पीपल जो साउथ सूडान सिविल वॉर से भागे थे वो बीदी बीदी में रह रहे हैं, ये बिल्कुल सही बात है। और कुछ जो सोमालिया में सिविल वॉर चल रहा था वो ददाब जो रेफ्यूजी कॉम्प्लेक्स है केनिया में वहाँ पर रह रहे हैं, ये भी सही बात है। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, 2 और 3। लेकिन पहला गलत है कि जो बीदी बीदी लार्ज रेफ्यूजी सेटलमेंट है वो केनिया में ना होके कहाँ पे है, युगांडा में है। फिर आता है गुच्ची के बारे में आ रहा है, ये जो गुच्ची है ये अपना आप में एक फंगस है, यानी कि मशरूम है। तो उसके ऊपर सवाल पूछा जा रहा है कि क्या ये फंगस है, बिल्कुल सही बात है, ये अपना आप में एक फंगस है। और इसके बाद ये पूछा जा रहा है इसमें कि क्या ये हिमालयन फॉरेस्ट एरियाज़ में हो रही है, ये भी सही बात है, ये हिमालय के जो फॉरेस्ट एरियाज़ हैं Uttarakhand जैसे इलाकों में भी ये होता है। और तीसरा है कि क्या ये कमर्शियली कल्टीवेट किया जा रहा है, नहीं, ऐसा नहीं है, कमर्शियली कल्टीवेट इसको नहीं किया जा रहा है नॉर्थ ईस्ट में। तो पहला और दूसरा ही सही है, यानी कि सी ऑप्शन इसका सही जवाब होगा।
नेक्स्ट बहुत ही सुंदर क्वेश्चन पूछा गया। देखिए वो कह रहे हैं कि गांडीकोटा केनियन है साउथ इंडिया में। जिस तरह से हम एक ग्रैंड कैनियन पढ़ते हैं जो कोलोराडो रिवर बनाती है यूएसए की, इसी प्रकार से भारत में भी एक नदी है जो जिस जो कहा जाता है कि भारत का ग्रैंड कैनियन बनाती है। तो ये भारत का ग्रैंड कैनियन बनाने वाली नदी कौन सी है जो साउथ इंडिया में बहती है? वो है पेन्नार नदी। और ये कहाँ बहती है? आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु में बहती है और बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। तो पेन्नार नदी जो है ये गांधीकोटा केनियन बनाती है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट सवाल कह रहा है कंसीडर द फॉलोइंग पेयर्स। और ये क्या पेयर्स हैं, हम देखिए यहाँ पे पीक दे रखी हैं कुछ और यहाँ पर पर्वत दे रखे हैं, यानी कि माउंटेन्स दे रखे हैं, और आपको बताना है कि क्या ये पर्वत इन माउंटेन्स में है या नहीं, यानी कि ये चोटी जो है वो इन माउंटेन्स में है या नहीं। नामचा बरवा गढ़वाल हिमालय, कैसे गढ़वाल हिमालय होगा? नामचा बरवा तो कहाँ मिलती है? अरुणाचल प्रदेश में मिलती है। तो नामचा बरवा तो पहला स्टेप, पहला तो बिल्कुल गलत हो गया, यानी कि ए भी गलत हो गया और सी भी गलत हो गया। नंदा देवी कुमाऊं हिल्स में मिलती है, ये बिल्कुल सही बात है। नौकरेक, नौकरेक मेघालय में मिलता है, सिक्किम में नहीं मिलता। तो कंचनजंगा होता तो सिक्किम होता, नौकरेक मेघालय में मिलता है, तो थर्ड भी गलत है, फर्स्ट भी गलत है, second only, B two only इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट दसवां सवाल देखते हैं। दसवां सवाल कह रहा है कि with reference to India consider the following statements. तो यानी कि भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है आपको कि मोनाजाइट जो है अपने आप में एक रेयर अर्थ का सोर्स है। बिल्कुल सही बात है, मोनाजाइट जो है विरल मदिराओं का एक स्रोत है। और मोनाजाइट के अंदर, मोनाजाइट जो रॉक्स हैं इसके अंदर थोरियम होता है, ये भी बिल्कुल सही बात है। केरला के तट पे बहुत ज़्यादा मिलता है ये, तो थोरियम उसके अंदर होता है। तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, पहला भी सही है, दूसरा भी सही है, तो सी ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। ए हो सकता है, बी हो सकता है और डी भी हो सकता है। तीसरा कहते हैं कि क्या ये एंटायर इंडियन कोस्टल सैंड्स में मिलता है? नहीं, ऐसा नहीं है। अगर कोस्ट तो हमारे नौ राज्यों में लग रहे हैं, तो क्या सभी राज्यों में ऐसा मिल रहा है? ये ऐसा नहीं है। केरला के जो राज्य है, केरला में थोड़ा बहुत, कर्नाटका या महाराष्ट्र में कह सकते हैं कि वहाँ पे थोड़ा बहुत मिलता है, ज़्यादा जगहों पे नहीं मिलता। तो तीसरा स्टेटमेंट गलत है। अगर तीसरा गलत है तो डी भी गलत हो गया, सी भी गलत हो गया, ए भी गलत हो गया, बी ऑप्शन इसका सही है, one two four. Fourth statement भी सही है कि भारत में जो गवर्नमेंट बॉडीज़ हैं ओनली कैन प्रोसेस और एक्सपोर्ट मोनाजाइट। तो मोनाजाइट को प्रोसेस करने के लिए और इसको यूज़ करने के लिए, इसका प्रसंस्करण करने के लिए और निर्यात करने के लिए सिर्फ सरकार ही जिम्मेदार है, गवर्नमेंट बॉडीज़ ही इसका काम कर सकती हैं, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन इसमें काम नहीं करती। तो वन टू फोर ही इसका सही जवाब है, बी केवल एक दो और चार। नेक्स्ट आता है गुजरात में कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। तो गुजरात में सबसे बड़ा सोलर पार्क बना हुआ है भारत का, क्या ये सही स्टेटमेंट है क्या? दूसरा है कि केरला में fully solar powered international airport है। और उसके बाद जो तीसरा स्टेटमेंट है, तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि गोवा में largest floating solar photovoltaic project है। ये तो बिल्कुल गलत है। गोवा में ऐसा कोई भी प्रोजेक्ट नहीं बन रहा जो सोलर फोटोवोल्टाइक सेल्स का बना हुआ हो, यानी कि सोलर पार्क बन रहा हो और कैसा फ्लोटिंग वाला, ऐसा नहीं है। ये कहाँ बना है? ये अभी तेलंगाना में बन रहा है जो सबसे बड़ा तैरता हुआ है। तो तीसरा तो गलत है, तीसरा गलत है तो डी भी गलत हो गया, सी भी गलत हो गया। सेकंड स्टेटमेंट बच रहा है वन एंड टू और टू ओनली में, तो सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। केरला का जो कोचिन एयरपोर्ट है वो फुल्ली सोलर पावर्ड बनाया गया है इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि गुजरात में लार्जेस्ट सोलर पार्क है भारत का, ऐसा नहीं है, राजस्थान में सबसे बड़ा सोलर पार्क है, तो पहला भी गलत हो गया। बी टू ओनली इसका सही जवाब होगा कि जो सबसे बड़ा सोलर पार्क है वो राजस्थान में है। तो केरला, केरला के अंदर सिर्फ कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट ऐसा है जो फुल्ली सोलर पावर्ड है, तो सेकंड ओनली इसका सही जवाब होगा केवल दो। नेक्स्ट देखते हैं तेरहवां सवाल क्या कहता है। चार राज्य दिए हैं आपको, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेट्स, और कहा जा रहा है कि आपको बताना है कि इनमें से कौन से टी प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं जहाँ पे चाय का उत्पादन होता है, ऐसे कौन कौन से राज्य हैं। आंध्र प्रदेश में भी होता है, बिल्कुल होता है, आंध्र प्रदेश में कॉफ़ी भी होती है और चाय भी होती है। केरला में तो बहुत ज़्यादा होता है, हिमाचल में भी होता है, त्रिपुरा में भी होता है। इन चारों राज्यों में ही, चारों राज्य ऐसे हैं जहाँ पे चाय का उत्पादन होता है। तो ऑल फोर स्टेट्स यानी कि डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट कह रहा है कुछ रिजर्वायर दिए हैं आपको, जलाशय दिए हैं और कुछ राज्य दिए हैं और बताना है कि कौन सा रिजर्वायर किस राज्य में है, ऐसा बताना है। नॉट करेक्टली मैच पूछा है कि कितने पेयर्स ऐसे हैं कि जो करेक्टली मैच्ड नहीं हैं। तो देखिए घाट प्रभा जो रिजर्वायर है क्या वो तेलंगाना में है? जी नहीं, घाट प्रभा तेलंगाना में नहीं है, घाट प्रभा तो कर्नाटका में है। तो पहला तो गलत हो गया। तो पूछा गया था कितने करेक्टली मैच्ड नहीं है, ये पूछा गया तो पहला करेक्टली मैच्ड नहीं है। फिर दूसरा है कि गांधी सागर मध्य प्रदेश में है, बिल्कुल सही बात है, गांधी सागर मध्य प्रदेश में। इंदिरा सागर आंध्र प्रदेश में नहीं, ये गलत है, इंदिरा सागर आंध्र प्रदेश में नहीं है, इंदिरा सागर भी एमपी में ही है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। और चौथा कह रहा है मैथन छत्तीसगढ़ में है, ऐसा नहीं है, मैथन जो है वो झारखंड में है। तो तीन पेयर ऐसे हैं जो इनकरेक्टली मैच्ड हैं, नॉट करेक्टली मैच्ड हैं, तो ओनली थ्री पेयर्स यानी कि सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो ये थे तेरह सवाल जो अब आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके कि आपके इन तेरह सवालों में से कितने आंसर आपके सही बैठे हैं। जितने ज़्यादा से ज़्यादा आपके सही होंगे उतना ही अच्छा होना चाहिए। जहाँ पे आपकी कुछ कमी आई है वहाँ पर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए वो गलती क्यों हुई आपसे, कहाँ पे दिक्कतें थी, कौन सा ऐसा टॉपिक था जो आपका वीक था। और इसके आंसर भी लगा दिए गए हैं, ये जिनको पीडीएफ मिलेगी यहाँ पे सभी आंसर भी लगा दिए गए हैं। इसमें कोई भी अगर डाउट आता है, किसी का कोई भी फीडबैक है, सेशन है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.